सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का EASYPREP पर एक बार फिर से। उम्मीद कर रहे हैं आप सब लोगों की तैयारी बहुत ही बेहतरीन चल रही होगी। आप में से बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनके दिमाग में डाउट आ रहा होगा, सर किस किस डॉक्यूमेंट की हमें ज़रूरत पड़ने वाली है जब हम अपने एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करेंगे, किस डेटा की, क्योंकि बहुत सी बार बच्चों को लगता है कि शायद डॉक्यूमेंट पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना पड़ रहा होगा। तो मैं आज की इस वीडियो में ये चीज़ बताऊंगा कि किस डॉक्यूमेंट को पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना पड़ेगा, किस डॉक्यूमेंट के नंबर आपको डालने पड़ेंगे, सारी इंफॉर्मेशन डॉक्यूमेंट से जुड़ी आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में डिस्कस करने वाला हूं। इसलिए इस वीडियो को आप लोगों को अंत तक जरूर देखना है। एप्लीकेशन फॉर्म में किसी तरह के मिस्टेक नहीं करनी है, अदरवाइज एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट हो गया या डीवी में प्रॉब्लम आई तो बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी आप लोगों के लिए, क्योंकि एक्चुअल में आप देखिए कि आरआरबी का जो सफ़र है वो बहुत लंबा है। पहले सीबीटी वन क्रैक करना है, फिर सीबीटी टू क्रैक करना है, उसके बाद आप जाएंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। और वहां पर अगर आपको ऐसा महसूस होता है कि जब एप्लीकेशन फॉर्म आपने फिल किया था उस टाइम आपने कोई गलती कर दी है, तो ये कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करेगा। इसलिए इस वीडियो को अंत तक देखिए और कोई गलती किए बिना अपने एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट कीजिए। तो हम बात करते हैं किस किस डॉक्यूमेंट की हमें जरूरत पड़ने वाली है। देखिए, सबसे पहले अगर मैं बात करूं यहां पर, तो हमें जिस डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी, आपके पास में एक एक्टिव मोबाइल नंबर ऐसा होना चाहिए, एक ऐसा एक्टिव मोबाइल नंबर आपके पास में होना चाहिए और एक मेल आईडी होनी चाहिए जो आने वाले एक डेढ़ साल तक एक्टिव रहेगी। ये आपको पता है। ऐसा क्यों? क्योंकि वहां पर आपको फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा और जैसे आप रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपको एक मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी वेरिफिकेशन के लिए वहां पर डालना पड़ेगा, जिससे ओटीपी भी आएगा। तो ध्यान रखना, ऐसा मोबाइल नंबर आपको देना है जो आने वाले समय में रहे आपके पास में। ऐसा नहीं कि आप किसी का भी नंबर लेके वहां पर फिल कर दे। कारण क्या होगा कि उसके ऊपर रेलवे के साइड से रेगुलर अपडेट भी आपके पास में आएंगे और उसी से कम्युनिकेशन होता है। इसलिए आपके पास एक मोबाइल नंबर और एक मेल आईडी रहनी चाहिए जो आने वाले डेढ़ साल तक काम कर रही हो। फिर उसके बाद में मैं बात करता हूं इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट में जो सबसे पहली चीज आती है वो है बच्चे आपके पास में आधार कार्ड। आधार कार्ड की अगर मैं बात करूं तो एक्चुअल में आपको आधार कार्ड अपलोड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वहां पर आपसे आधार कार्ड नंबर पूछा जाएगा। तो सभी बच्चों का आधार कार्ड डेफिनेटली बना होगा और उसी आधार कार्ड से आपको आधार कार्ड का नंबर वहां पे रखना है। आपका जो खुद का आधार कार्ड है उसी का नंबर आप उसके अंदर डालेंगे। उसके बाद में अगर हम लोग बात करें तो जो नेक्स्ट डॉक्यूमेंट की आपको जरूरत पड़ेगी, जहां पर अक्सर बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं, वो है बच्चे आपके पास में कम्युनिटी डिटेल्स। देखिए, कम्युनिटी डिटेल्स की अगर मैं बात करूं तो यहां पर कम्युनिटी डिटेल्स मतलब अगर आप इन डिटेल्स को भरने जा रहे होंगे, कास्ट से जुड़ी जो भी आपकी डिटेल आ रही है, वहां पर आप गलती कर रहे हैं या फिर कुछ बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं। जैसे मान लीजिए कोई बच्चा अगर ओबीसी में आता है कोई बच्चा अगर ईडब्ल्यूएस में आता है, मान लीजिए अगर कोई बच्चा एस सी एस टी में आता है, तो वो बड़े कंफ्यूज हो रहे हैं कि सर यहाँ पर जो सर्टिफिकेट बनने वाला है वो सर्टिफिकेट कहाँ से बनेगा, कैसा बनेगा। तो मैं आपको बताता हूँ कि जो एस सी एस टी का सर्टिफिकेट बना हुआ होगा वो तो बेटा लाइफ टाइम का होता है, उसका स्टेट लेवल का और सेंट्रल लेवल वाले में कोई फर्क नहीं आ रहा होगा। तो जिनके पास में है वो बड़ी आसानी से उस सर्टिफिकेट को काम में ले सकते हैं। सर्टिफिकेट अगेन आपको अपलोड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वहाँ पर इसका सर्टिफिकेट का नंबर आपसे पूछा जाएगा, वो नंबर आप उसके अंदर डाल सकते हैं। और रेलवे की बड़ी अच्छी चीज आपको देखने को मिलेगी, यदि आपका कोई भी सर्टिफिकेट का नंबर इनवैलिड होता है तो वो तुरंत बता देगा कि ये काम का नहीं है। जैसे मान लीजिए कोई ऐसा बच्चा जो अपने डॉक्यूमेंट्स या अपनी डिटेल वहाँ पर अपलोड कर रहा है और डिटेल के टाइम पर जैसे ही उसने अपना रजिस्ट्रेशन नंबर या कोई भी ऐसा नंबर डाला, जैसे टेंथ सर्टिफिकेट या फिर मान लीजिए डिप्लोमा बीटेक के सर्टिफिकेट का नंबर आपने कोई डाला, तो वो तुरंत बता देगा कि ये एलिजिबल नहीं हो आप इस चीज़ के लिए, नॉट एलिजिबल आपको वो शो कर देगा। तो एस सी एस टी वाले बच्चों को तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर ई डब्ल्यू एस की मैं बात करूँ तो ई डब्ल्यू एस वाले बच्चों को ध्यान रखना है कि उनको ये जो सर्टिफिकेट बनाया जाएगा वो हर साल बनता है, हर फाइनेंशियल ईयर में ये ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट बनता है। तो बेटा अगर आप ई डब्ल्यू एस में आ रहे हैं तो आपको इस सर्टिफिकेट को बनाना पड़ेगा अगर आपके पास बना हुआ नहीं है तो। उसके बाद में आता ओबीसी। सबसे ज्यादा बच्चे जो है वो इसके अंदर कंफ्यूज हो रहे हैं। जैसे ओबीसी का जो सर्टिफिकेट होगा वो आपका लगभग हर तीन साल के अंदर बनता है, और यदि ये हर तीन साल में बन रहा है तो पहली चीज तो आपको ये देखना होगा कि क्या वो ओबीसी सर्टिफिकेट एक्सपायर हो चुका है। पहली चीज तो यदि वो एक्सपायर हो गया तो डेफिनेटली दोबारा बनाना ही है, लेकिन अगर वो एक्सपायर नहीं हुआ तो अब आपको ये देखना पड़ेगा कि स्टेट लेवल पर जो ओबीसी का कोटा है वो अलग है और सेंट्रल लेवल पर अलग है। मतलब आपको देखना होगा कि कुछ स्टेट गवर्नमेंट उनको अलग से रिजर्वेशन दे रही है और सेंट्रल गवर्नमेंट का रिजर्वेशन अलग है। तो आपको इस चीज को देखना होगा कि आपका जो ओबीसी का सर्टिफिकेट है वो स्टेट लेवल का बना हुआ है या सेंट्रल लेवल का बना हुआ है। सर यहाँ पर अगर हमने स्टेट लेवल के ओबीसी सर्टिफिकेट का नंबर उसके अंदर डाल दिया तो क्या दिक्कत है? आपने अगर नोटिफिकेशन को ध्यान से पढ़ा हो तो नोटिफिकेशन में साफ-साफ लिखा हुआ है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से अप्रूव्ड सर्टिफिकेट आपको वहाँ पर लगाना है। इसका मतलब सेंट्रल लेवल का सर्टिफिकेट आपको बनवाना पड़ेगा। सर कैसे बनवाएँगे? मैंने कहा आपके पास जो स्टेट लेवल का सर्टिफिकेट है उसको तहसील में ले जाओ और उनको बताओ कि देखिए सर ये फॉर्मेट है और ये मेरा स्टेट लेवल का सर्टिफिकेट है, मैं सेंट्रल लेवल के लिए भी एलिजिबल हूँ, आप इस फॉर्मेट में बना के दे दो। तो वहां पर आपको जल्दी से जल्दी सेंट्रल लेवल का जो भी सर्टिफिकेट बनेगा वो बना के दे दिया जाएगा। तो यहां पर गलती नहीं करनी है, अगर आपने स्टेट लेवल का डाल दिया वहां पर तो डीवी में प्रॉब्लम आ जाएगी। इसलिए साफ-साफ आप नोटिफिकेशन को देखिए, जहां पर ओबीसी सर्टिफिकेट के नीचे लिखा हुआ है वहां पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लिखा हुआ है, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बात कर रहे हैं तो वो आपको सेंट्रल लेवल पर जाकर ही बनवाना पड़ेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहां से और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी। तो यहां पर इसके बाद में अगर हम लोग चर्चा करें तो आपको एक बैंक डिटेल भी वहां पर मांगी गई है। अब बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं कि सर बैंक डिटेल्स का क्या मतलब है। यहां पर जो बच्चे पहली बार रेलवे का फॉर्म भर रहे हैं, मैं बता देता हूं रेलवे क्या कर रहा है, पाँच सौ रुपए आपसे एप्लीकेशन फी चार्ज कर रहा है।
जब आप एग्जाम दे देंगे सीबीटी वन, उसके बाद में आपको फोर हंड्रेड रुपीज रिफंड कर देगा। ऐसा वो इसलिए कर रहा है ताकि आप लोगों को थोड़ी सी एग्जाम अटेम्प्ट करने में सिंसियरिटी रहे। जैसे मान लीजिए कि बहुत सारे बच्चे फॉर्म भर देते हैं पर एग्जाम देने नहीं जाते। अब इतनी सारी व्यवस्थाएं करना, इतने सारे सेंटर अलॉट करना और इतना बड़ा एग्जाम कंडक्ट करवाना अपने आप में चैलेंज है। तो सभी जो भी मान लीजिए कि आ, रेलवे का एग्जाम करवा रहा है, जो भी कंडक्टिंग बॉडी है, वो हमेशा ये चाहेगी कि मैक्सिमम वही सीरियस स्टूडेंट फॉर्म भरे जिनको वाकई में एग्जाम देना है। तो यहां से उसने ये जो प्रोसेस है जिसमें वो फाइव हंड्रेड रुपीज़ की फीस आपसे ले रहा है और यदि आप एग्जाम देते हैं तो फोर हंड्रेड रुपीज़ आपको वापस रिफंड कर दिए जाएंगे। मतलब एक्चुअल फीस तो हंड्रेड रुपीज़ ही है, लेकिन यदि आप एग्जाम देने नहीं जाते हैं तो फिर आपको इस तरह का कोई भी रिफंड नहीं मिलेगा। इसलिए जब भी आप बैंक डिटेल डालें तो ऐसा नहीं आप किसी साइबर कैफे से फॉर्म भरवा रहे हैं और वहीं पर जाकर उसी के अकाउंट डिटेल आप डाल दो, नहीं, आप अपनी अकाउंट डिटेल डालो और जो रिफंड आएगा वो आप ही के अकाउंट में आएगा। तो बैंक डिटेल आपको परफेक्ट देनी है। उसके बाद में हम लोग बात करते हैं, बहुत सी बार स्टूडेंट्स एक और गलती करते हैं कि सर एक्चुअल में मेरा जो नाम है वो एक मार्कशीट में अलग है, दूसरी मार्कशीट में अलग है, दूसरे सर्टिफिकेट में अलग है। तो मैं आपको बता देता हूं, उन्होंने क्लियरली मेंशन किया है कि आप जो भी डिटेल भरते हो वो आपको टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग, टेंथ के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग सारी जानकारी देनी है। हमने कहा कि सर टेंथ में जो लिखा होगा उसको मान्य किया गया है, इसलिए उसने आपसे टेंथ का रोल नंबर मांगा है। तो आपके सर्टिफिकेट पर या मार्कशीट पर जो भी रोल नंबर दिया गया है उस रोल नंबर को आपको उसके अंदर फिल करना है। उसके बाद में सर हमें जो क्वालिफिकेशन है उसके लिए भी तो सर्टिफिकेट का नंबर उसके अंदर डालना पड़ेगा। तो यदि आपने डिप्लोमा किया है तो आपके सर्टिफिकेट के ऊपर नंबर मिल जाएगा। यदि आपने बीटेक किया है तो आपके सर्टिफिकेट के ऊपर नंबर है। यदि आपने बीएससी किया है वो भी फिजिक्स केमिस्ट्री से, तो आपके सर्टिफिकेट के ऊपर आपको नंबर मिल जाएगा, तो वो नंबर आपको डालना पड़ेगा। तो इन चीज़ों की आपको वहां पर ज़रूरत पड़ेगी। इसके अलावा मैं आपको बता देता हूं, एक बार आपको पता होगा एसएससी जेई में बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी हुई थी फोटो को लेकर, और अक्सर बच्चे इसके अंदर गलती करते हैं। बेटा उसने साफ साफ, रेलवे ने साफ साफ बोला है कि यदि आप फोटो वहां पर अपलोड कर रहे हैं तो उसका जो बैकग्राउंड है वो ध्यान रखना, व्हाइट बैकग्राउंड रखना है, व्हाइट बैकग्राउंड। और बहुत सारे बच्चे ये छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान नहीं रखते हैं। अब जैसे मैं ये वीडियो डालूंगा ना तो बहुत सारे बच्चे कमेंट भी करेंगे, सर मेरे पास एक फोटो है जिसमें ब्लैक बैकग्राउंड है, सर मेरे पास एक फोटो है जिसमें थोड़ा थोड़ा व्हाइट है। बेटा एक बढ़िया सी फोटो खिंचाओ व्हाइट बैकग्राउंड के अंदर और उसको अपलोड करना है इसके अंदर, और उसकी बहुत सारी कॉपी रखो, आगे भी काम आएगी। चश्मा लगा के, हैट लगा के, अजीबोगरीब ब्लर फोटो नहीं, एकदम क्लियर डिसेंट फोटो आपकी होनी चाहिए व्हाइट बैकग्राउंड के अंदर। अदरवाइज जैसे एएलपी के फॉर्म में इश्यूज आ रहे थे लास्ट टाइम पर, आपके फॉर्म में भी आने लग जाएंगे, ध्यान रखना। रिजेक्शन में वो ज्यादा टाइम नहीं लेते हैं, तुरंत फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो ऐसी गलती नहीं करना है, फोटो को बहुत केयरफुली। उसके बाद में आएगा बेटा आपके पास में सिग्नेचर।
अब सिग्नेचर में क्या होता है, बहुत सारे बच्चे, अब बच्चे ही हैं, आज तक इतनी जरूरत पड़ी नहीं कि भाई जगह जगह जाके रोज रोज सिग्नेचर करना हो, तो अपनी इच्छा से जो मन करे उस तरीके का सिग्नेचर बना देते हैं। जब डीवी में आप जाओगे तो फिर से सिग्नेचर करना पड़ेगा, वो मिसमैच होंगी सारी चीजें। इसलिए आप जो रेगुलर सिग्नेचर कर रहे हैं और उसने बोला है रेगुलर राइटिंग के अंदर लिखना है, ऐसा नहीं कैपिटल लेटर्स में आप लिखा हो, रेगुलर राइटिंग के अंदर आपको सिग्नेचर करना अपना बाकायदा जो सिग्नेचर आप यूज करते हो। क्लियर है? ये सारी चीजें अगर आप सही तरीके से अपलोड कर देंगे तो आपको किसी तरह का कोई भी इश्यू इसके अंदर नहीं आने वाला है। बाकी आगे हम लोग एक ऐसा वीडियो भी लेकर आ रहे हैं जिसके अंदर हम डिटेल में फॉर्म फिल करना भी आपको सिखा देंगे, किस तरीके से डिटेल में फॉर्म फिल किया जाता है। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि ये जो Documents वाली प्रॉब्लम आप लोगों को आ रही होगी ये सॉल्व हो गई होगी। इसके अलावा मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूं कि जैसे कि EASYPREP सबसे बड़ी सिविल एंड मैकेनिकल की टीम अपनी लॉन्च कर चुका है और जल्दी ही इलेक्ट्रिकल की टीम लेकर आ रहा है, तो उन सभी स्टूडेंट्स जो RRB_JE की तैयारी कर रहे हैं, एक तारीख से आपके सिविल और मैकेनिकल के CBT 1 एंड CBT 2 की क्लासेस चालू हो चुकी है। और ये वो टीम है जिसमें कोई भी ऐसा चेहरा नहीं है जिसको आप नहीं जानते हो। बड़ी-बड़ी और सीनियर फैकल्टीज यहां पर आपको देखने को मिल रही है जो पिछले 10-12 साल से AE JE के सेगमेंट में पढ़ा रही है और न जाने कितनी ही ऑल इंडिया रैंक 1, ऑल, अ, सिंग, ऑल इंडिया जो भी सिंगल डिजिट रैंक्स होती है वो प्रोड्यूस करके अलग-अलग इंस्टीट्यूट को दिया है, जो इंस्टीट्यूट आज क्लेम भी कर रहे होंगे कि हमारे यहाँ से इतनी रैंक है, हमारे वहाँ से उतनी रैंक है, लेकिन ये वही लोग हैं जिन्होंने एक्चुअल में वो रैंक प्रोड्यूस की है। अब वो आप लोगों को EASYPREP के ऊपर पढ़ा रहे हैं। तो यदि आप चाहते हैं RRB_JE के अंदर बेस्ट रैंक अचीव करना, सिलेक्शन लेना, तो आप हमारे EASYPREP एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसके ऊपर 1 अगस्त से लाइव बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं इसके अंदर जो लाइव बैचेस है उसमें आपको सब कुछ डेडिकेटेड आरआरबी के अकॉर्डिंग पढ़ाया जा रहा है, लाइव पढ़ाया जा रहा है, बाद में उसको रिकॉर्डेड भी आपको अवेलेबल करवाया जा रहा है, पीडीएफ नोट्स दिए जा रहे हैं। इसके अलावा आपके डाउट सेशंस होंगे, पीवाईक्यू क्वेश्चंस आपको करवाए जा रहे हैं, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन करवाए जाएंगे, लैपटॉप और मोबाइल डेस्कटॉप वर्जन आपको दिया जा रहा है। और ये सारी चीजें जो है 5 अगस्त तक बहुत बड़े ऑफर के अंदर आपको मिल रही है। सीबीटी 1 नौ सौ निन्यानवे रुपए का जो बैच है आपका सिर्फ चार सौ निन्यानवे रुपए में मिल रहा है। सीबीटी 2 उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए का जो बैच है बेटा सिर्फ बारह सौ निन्यानवे में मिल रहा है। और सीबीटी 1 प्लस 2 जो है वो आपको सिर्फ पंद्रह सौ निन्यानवे रुपए में मिल रहा है, जो दो हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का बैच है। वैलिडिटी आप देख सकते हैं, इसकी वैलिडिटी 1 साल, इसकी वैलिडिटी 1.5 साल और इसकी वैलिडिटी भी आपको 1.5 साल की दी जा रही है। 1 अगस्त से बैच चालू हुआ है, 5 अगस्त तक ऑफर है। मैं उम्मीद कर रहा हूं आप सभी लोग जाकर एप्लीकेशन पर डेमो देख सकते हैं। मोस्ट एक्सपीरियंस टीम आपको पढ़ा रही है। लगभग 6 से 8 घंटे हम डेली आपको क्लास दे रहे हैं ताकि समय पर सिलेबस हो, हो सके और उसके अलावा आपका लास्ट टाइम पर बेहतरीन प्रैक्टिस भी हम लोग करवा सके। तो उम्मीद कर रहा हूं आप सभी लोग जल्दी से जल्दी EASYPREP पर अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करेंगे। थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। Once again thank you so much.